Hello friends, welcome to study stage. तो आज की इस वीडियो में हम लोग एक बहुत ही इंटरेस्टेड math puzzle को सॉल्व करने वाले हैं। तो हमने यहाँ पे एक math puzzle लिया हुआ है। अगर इस टाइप के पजल को आप अपने मन से नंबर रख करके बनाते हैं तो देखिए कैसे करेंगे। अगर यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मल्टीप्लाई है, दोनों बॉक्स में मल्टीप्लाई, कौन सा नंबर मल्टीप्लाई करेंगे जो 21 आएगा अगर अपने मन से करके देख रहे हैं तो चलिए यहाँ पे 7 और 3 करके देखते हैं। 7 गुने 3 रखेंगे और यहाँ पे 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 21 हो जा रहा है, ठीक। और यहाँ पे फिर हम यहाँ पे प्लस वाला आइकन है बीच में, तो 7 में हम यहाँ पे कितना से जोड़ेंगे तो 8 हो जाए, तो यहाँ पे 1 अगर रखते हैं तो 8 हो जा रहा है, ठीक। चलिए ये भी हमारा फुलफिल हो रहा है, यहाँ तक हमारा ये फुलफिल हो गया हुआ है। तो अब हम यहाँ पे देखिए इसको लाने के लिए 1 में से कितना घटाएंगे जो 5 आ जाएगा, तो ये तो संभव है नहीं। तो यहाँ पे एक में से कोई संख्या घटेगा नहीं जो हमारा 5 आ जाएगा, ठीक। तो इस टाइप से अगर मन से अगर रख करके आप बनाएंगे तो आपका ये math puzzle नहीं बन पाएगा। तो इस कंडीशन में हमें क्या करना है कि हमें इक्वेशन मान के चलना होगा, ठीक। तो यहाँ पे इसको हम मान लेते हैं ए, इसे हम मान लेते हैं बी, इसे मान लेते हैं सी और इसे मान लेते हैं डी, ठीक। इस इक्वेशन को मान करके तब बनाएंगे, तब हमारा जाकर के ये पजल सॉल्व होगा। चलिए सबसे पहले इसको पूरा इक्वेशन को मानते हैं। देखिए ए गुने बी इक्वल टू 21, ए गुने बी इक्वल टू 21, ये हमारा पहला इक्वेशन मान के चल रहे हैं तो हमारा ये बन गया, ठीक। उसके बाद हम इसको मानते हैं बी और डी है, तो बी गुने डी इक्वल टू 9, b into d equal to 9, ये हमारा दूसरा इक्वेशन हो गया, ठीक। और फिर और आगे इक्वेशन बनने वाला तो बनाते हैं ए और सी है, तो ये प्लस वाला है, a plus c equal to 8, a plus c equal to 8। एक और हमारा बन रहा है सी और डी में, तो c minus d equal to 5, c minus d equal to 5, ये दूसरा था, तो हमारा ये तीसरा इक्वेशन हो जाएगा और ये हमारा चौथा इक्वेशन हो जाएगा। इसी इक्वेशन को मान करके इसको हम सॉल्व करेंगे और इस बॉक्स में इसका वैल्यू पता करेंगे, ठीक। चलिए पहले इसी को सॉल्व करते हैं, तीसरा और चौथे इक्वेशन को। तो इस कंडीशन में इसे हम घटाएंगे, तो घटाएंगे तो हमारा एक यहाँ पे वैल्यू कैंसिल हो जाएगा सी का, क्योंकि यहाँ पे सी प्लस में है, ऊपर भी प्लस में है, तो ये घटाएंगे, तो घटा रहे हैं, प्लस में है माइनस कर रहे हैं, यहाँ पे माइनस ऑलरेडी है और माइनस कर रहे हैं तो माइनस माइनस मिलकर हो जाएगा प्लस, यहाँ माइनस। देखिए सी जो है प्लस में है ऊपर, और यहाँ पे सी माइनस में है, तो सी से सी यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा, ए और डी बचा हमारा, तो a plus d equal to 8 में से 5 घटेगा तो कितना बचेगा यहाँ पे 3 बचेगा। तो यहाँ पे ये हमारा पांचवा इक्वेशन हो जाएगा। चलिए अब हम पहले और दूसरे इक्वेशन को सॉल्व करते हैं। पहला है हमारा a गुने b equal to 21 है, तो इस इक्वेशन में हम क्या करेंगे, a से दोनों तरफ डिवाइड कर देंगे, ठीक। इधर भी a से डिवाइड करेंगे और इधर भी a से डिवाइड करेंगे, तो a से a यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा, तो b equal to क्या होगा 21 बाई a, तो b का वैल्यू हमारा यहाँ पे आ जाएगा 21 बाई a। चलिए दूसरे इक्वेशन को सॉल्व करते हैं। दूसरा इक्वेशन है हमारा b into d b into d equal to 9 है। तो इसमें हम क्या करेंगे, इसमें हम दोनों तरफ क्या करेंगे तो d से डिवाइड करेंगे, ठीक, इधर भी d से डिवाइड करेंगे और इधर भी d से डिवाइड करेंगे। तो d से d यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या वैल्यू इसका बचेगा, b equal to a by d हमारा बचेगा। तो यहाँ पे b का वैल्यू 21 बटे a और यहाँ भी b का वैल्यू आ जाएगा हमारा, सो यहाँ पे 9 है तो 9 बटे d। तो ये दोनों जो वैल्यू b का ही वैल्यू है, तो दोनों को लेफ्ट और साइड दोनों हम ले सकते हैं, राइट हैंड और लेफ्ट साइड ले सकते हैं, दोनों को इक्वल कर सकते हैं, क्योंकि ये भी b का वैल्यू और ये भी b का वैल्यू है। तो 21 बटे a equal to 9 बटे d। इस कंडीशन में हम दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो 21 में d से करेंगे तो हमारा हो जाएगा 21d equal to 9 में इसे करेंगे तो हो जाएगा हमारा 9a। ठीक, देखिए ये दोनों जो है 3 से कटने वाला है, तो दोनों तरफ हम क्या करेंगे 3 से डिवाइड कर देंगे, 3 सत्ते 21 और 3 तिया 9, तो हमारा यहाँ पे क्या बचेगा 7d equal to 3a। ठीक, एक इक्वेशन हमारा ये है। इतना होने के बाद अब हम समीकरण 5 में जो है दोनों तरफ क्या करेंगे तो 3 से गुना करेंगे, यानी समीकरण 5 में हमें 3 से गुना करना है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे समीकरण 5 में 3 से गुना करने पर, तो समीकरण 5 है हमारा a plus d equal to 3, तो 3 से गुना करेंगे तो दोनों तरफ हमारा 3 से गुना हो जाएगा, 3a plus 3d equal to 3 में 3 से करेंगे तो 3 3 9। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है कि 3a plus 3d equal to 9 है, और यहाँ पे हमने क्या लाया है तो 7d equal to 3a, यानी 7d जो है 3a के बराबर है। तो 3a के जगह पे हम 7d लिख सकते हैं, तो यहाँ पे 3a के जगह पे हमें क्या लिख देंगे 7d लिख देंगे, क्योंकि 3a जो है 7d के बराबर है। तो यहाँ पे 3a की जगह पे हम लिख सकते हैं 7d, तो 7d equal to sorry 7d plus 3d equal to 9, तो 7d और 3d मिलकर हो जाएगा हमारा 10d equal to 9, और d का वैल्यू यहाँ से हमें पता चल जाएगा d equal to 9/10 यानी 0.9। तो d का वैल्यू हमारा जो है यहाँ से पता हो गया 0.9 आ गया, और यही हमारा जो है यहाँ पे दिया गया है पजल। यहाँ पे इसी वैल्यू से हम पूरे पजल को सॉल्व कर लेंगे। D का वैल्यू क्या है तो d equal to 0.9 है, तो d के जगह पर हम क्या लिखेंगे 0.9 लिखेंगे। ठीक, तो यहाँ पे अब कौन सा संख्या में से ये 0. कितना संख्या में से 0.9 घटेगा जो 5 आ जाए, तो यहाँ पे 5.9 में से 0.9 घटेगा तो हमारा 5 आ जाएगा, यानी हमारा सी का वैल्यू पता चल गया 5.9। अब हमें मतलब इस ए में 5.9 से कितना जोड़ना है जो 8 आ जाए, ठीक, कितना हम जोड़ेंगे जो हमारा 8 मिलकर आ जाएगा। तो यहाँ पर हमें 2.1 रखेंगे इसका वैल्यू। देखिए 5 और 2 मिलकर हो जाएगा 7 और 9 और 1 मिलकर हो जाएगा 10, 7 1 8 हो जाएगा। तो 2.1 यहाँ पे रखेंगे तो 5.9 को जोड़ेंगे तो मिलकर हो जाएगा हमारा 8, यानी ए का वैल्यू भी हमारा पता चल गया कितना, तो 2.1। अब हमें 2.1 में कितना से गुना करेंगे इस v का वैल्यू पता करने के लिए जो 21 हो जाए। तो 2.1 में हम 10 से गुना करेंगे, 10 से तो हमारा 21 आ जाएगा, यानी हमारा इससे b का भी वैल्यू पता चल गया, तो b equal to कितना हो गया, तो 10 हो गया, ठीक। अब देखिए 10 में हम 9 से 0.9 से हमारा गुना होगा तो हमारा ये 9 आ जाएगा, यानी मतलब एक वैल्यू पता होने से हमारा ये चारों बॉक्स का वैल्यू यहाँ पे पता हो गया। तो इसी तरीके से हम ऐसे पजल्स को सॉल्व करेंगे तो आपको ये पजल बहुत ही मजा आया होगा बनाने में और समझ में आया होगा। तो यहाँ पे देखिए हमारा ए का वैल्यू आ गया 2.1, बी का वैल्यू आ गया 10, सी का वैल्यू आ गया हमारा 5.9 और डी का वैल्यू हमारा आ गया 0.1, सॉरी 0.9। तो इसी तरीके से हमने इस पजल को सॉल्व किया है। तो I hope आपको समझ में आया होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा और पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.